दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको एक ऐसे तरीके के बारे में बताऊंगा जिसको कि अगर आप सुबह सुबह उठकर कर लेते हैं तो दिन भर आपका जो है वो शुगर लेवल कंट्रोल रहेगा। और ऐसा सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि जो न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं यानी कि जो पोषण विशेषज्ञ होते हैं वो भी इस बात पे जोर देते हैं। और कुछ रिसर्च हैं जो ये बताती हैं कि अगर आप इस तरीके को अपना लेंगे तो आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो दिन भर काफ़ी हद तक जो है वो कंट्रोल में रहेगा। तो कौन सा वो तरीका है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। देखिए, Diabetes जो है वो एक घातक बीमारी है जिसमें कि <clears throat> शरीर में ब्लड शुगर का लेवल बढ़ने लगता है। और ये बीमारी अक्सर तब होती है जब हमारी बॉडी में insulin की कमी होने लगती है, या फिर जो insulin है वो बन तो पर्याप्त मात्रा में रहा है लेकिन हमारे शरीर की जो कोशिकाएं हैं वो उसका ठीक ढंग से इस्तेमाल नहीं कर पा रही हैं। तो इन दोनों स्थितियों में जो है हमारे अंदर जो है ब्लड का ब्लड के अंदर जो है वो शुगर का लेवल बढ़ने लगता है। देखिए, insulin क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। Insulin दरअसल एक हार्मोन होता है जो कि हमारे अग्नाशय यानी कि pancreas नाम के ऑर्गन से रिलीज होता है। और pancreas के अंदर जो बीटा कोशिकाएं होती हैं, बीटा सेल्स, वो इसको रिलीज करती हैं और ये हार्मोन हमारे ब्लड में जो है वो शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। इस दरअसल ये जो Diabetes की बीमारी है ये तीन तरह की होती है। इसमें जैसे पहली तरह की जो है उसे हम बोलते हैं टाइप वन Diabetes, जिसमें शरीर के अंदर insulin बनना बिल्कुल बंद हो जाता है। और ऐसा जो है इसलिए होता है क्योंकि जो pancreas यानी कि जो अग्नाशय है उसके अंदर जो insulin बनाने वाली कोशिकाएं जिन्हें हम बीटा सेल्स बोलते हैं, बीटा कोशिकाएं, ये पूरी तरह से नष्ट हो जाती हैं। और ऐसा अक्सर जो है वो ऑटो इम्यून यानी कि बॉडी की इम्यूनिटी जो है वो इन बॉडी की जो इम्यूनिटी है वो काम करती है और इन बीटा कोशिकाओं के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज बन जाती हैं और ये जो है एंटीबॉडी है वो बीटा कोशिकाओं को पूरी तरह से नष्ट कर देती हैं, जिस वजह से ये जो pancreas है वो बिल्कुल भी मात्रा में जो है वो insulin नहीं बना पाता है। तो ये तो हो गया टाइप वन Diabetes जिसमें कि pancreas के अंदर बीटा कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं, जिस वजह से insulin बनना बंद हो जाता है और चूंकि insulin नहीं बनता है तो इस वजह से जो है वो ब्लड शुगर लेवल बढ़ने लगता है। दूसरी तरह की जो Diabetes होती है वो टाइप टू Diabetes होती है, जिसमें शरीर के अंदर insulin तो बनता है लेकिन हमारी जो बॉडी की जो कोशिकाएं हैं वो इसका इस्तेमाल ठीक तरह से नहीं कर पाती हैं। और ऐसे में फिर होता क्या है, और इस स्थिति को हम बोलते हैं insulin रेजिस्टेंस, यानी उस insulin के लिए रेजिस्टेंस आ गई है शरीर की कोशिकाओं में, यानी कि शरीर की कोशिकाएं उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रही हैं। और ऐसी स्थिति में फिर होता क्या है कि जो pancreas होता है वो जरूरत से ज्यादा मात्रा में insulin बनाने लगता है। तीसरे तरह की जो Diabetes होती है उसे हम जेस्टेशनल Diabetes बोलते हैं, यानी कि गर्भावस्था के दौरान होने वाली, प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली Diabetes। इसमें होता क्या है कि प्रेगनेंसी के दौरान अचानक से ब्लड शुगर लेवल बढ़ने लगता है किसी महिला का, तो इस Diabetes को जो है हम जेस्टेशनल Diabetes बोलते हैं। ये थर्ड टाइप की जो है Diabetes होती है।
तीनों ही स्थिति है, चाहे फिर वो टाइप वन Diabetes हो, चाहे टाइप टू Diabetes हो और चाहे जेस्टेशनल Diabetes हो। तो इन और जिस पे जिस महिला को जेस्टेशनल Diabetes होती है, यानी प्रेगनेंसी के दौरान अगर उसका ब्लड शुगर बढ़ता है तो हो सकता है कि डिलीवरी के बाद उसका जो है ब्लड शुगर लेवल वो नॉर्मल हो जाए, लेकिन आगे चल के उसको जीवन काल में कहीं ना कहीं ब्लड शुगर या कहीं ना कहीं शुगर की बीमारी यानी Diabetes होने का खतरा बना रहता है। और ये जो तीनों ही स्थितियां यानी कि किसी भी तरह से अगर व्यक्ति के ब्लड का शुगर लंबे समय, ब्लड के अंदर जो शुगर है वो अगर लंबे समय तक बढ़ी हुई रहेगी तो ऐसी स्थिति में बॉडी को जो है वो गंभीर नुकसान होगा। सबसे जो मुख्य अंग है वो होगा प्रभावित किडनी, क्योंकि होगा क्या कि जो ब्लड में glucose घूमता रहेगा, शुगर जो है वो ब्लड में घूमती रहेगी और अल्टीमेटली उसको किडनी जो है वो फिल्टर करके यूरिन के रास्ते निकाल देगी। तो इस तरह से किडनी को ज़्यादा काम करना पड़ेगा और इस वजह से किडनी की बीमारी होने का खतरा रहता है, आगे चल के किडनी भी फेल हो सकती है। इस बीमारी को हम डायबिटिक नेफ्रोपैथी बोलते हैं। साथ में अगर किसी व्यक्ति के ब्लड में अगर शुगर लेवल बढ़ा हुआ है तो उसका खून जो है वो गाढ़ा बना रहेगा और इस वजह से खून के अंदर क्लॉट बनने यानी कि थक्के बनने की संभावना बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से हार्ट अटैक आ सकता है या फिर स्ट्रोक हो सकता है। साथ में डायबिटिक रेटिनोपैथी यानी हमारे आंखों के अंदर जो है वो रेटिना में प्रॉब्लम आने लगती है, इस स्थिति को हम डायबिटिक रेटिनोपैथी बोलते हैं, जिसकी वजह से हमारा विजन जो है वो कम होने लगता है, हमें दिखाई देना जो है धीरे धीरे कम होने लगेगा। साथ में स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आती हैं, बार बार स्किन इन्फेक्शन होती है, चर्म रोग होते हैं, दांत खाज खुजली ये होता है। तो इसलिए जो है Diabetes के पेशेंट्स के लिए ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखना बेहद जरूरी हो जाता है। अब देख लेते हैं कि वो टिक, टिप जो है वो कौन सी है जिसके द्वारा हम दिन भर जो है वो हमारा ब्लड शुगर जो है वो कंट्रोल में रहे। तो देखिए, पोषण विशेषज्ञ यानी कि जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं उनने जो है उन्होंने भी ये बताया है कि इस टिप को जो है अपनाकर दिन भर शुगर लेवल को कहीं ना कहीं कंट्रोल रखने में मदद मिल सकती है। कुछ रिसर्च भी ऐसा बताती हैं। तो जो Diabetes पेशेंट्स होते हैं, अब क्या है वो खास टिप देख लेते हैं। जो Diabetes पेशेंट्स होते हैं उनको अपने दिन की शुरुआत हेल्दी फैट खा जो है खाने के साथ करना चाहिए, यानी कि ऐसा भोजन करना चाहिए या फिर जैसे हम बोले नाश्ते में ऐसा जो है वो नाश्ता लेना चाहिए जिसमें हेल्दी फैट की मात्रा ज़्यादा हो। अभी तक हम बोलते हैं कि फैट जो है वो कम लेना चाहिए, प्रोटीन ज़्यादा लेना चाहिए, लेकिन इसमें जो है वो हमें हेल्दी फैट लेना है, यानी जो बॉडी को नुकसान कम पहुंचाए। साथ में इस तरह के हेल्दी फैट वाले ब्रेकफास्ट को करने से आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो दिन भर का जो है वो काबू में रहेगा और साथ में जो बार बार मीठा खाने की इच्छा होती है, फूड क्रेविंग होती है, उसको भी कंट्रोल करने में जो है मदद मिल सकती है। ऐसे में हमें करना क्या है कि एक गिलास पानी लेना है, हमें गुनगुना पानी ले सकते हैं, उसमें एक चम्मच घी या नारियल का तेल डालकर पी सकते हैं। तो लेकिन जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है उनको जो है वो इस तरीके को अपनाने से पहले अपने न्यूट्रिशनिस्ट से जो है वो एक बार सलाह ले लेनी है, क्योंकि ये दोनों ही जो है, चाहे फिर वो घी हो या नारियल का तेल हो, इनमें फैट की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो उन लोगों को जो है वो कम लेना है। साथ में उन लोगों को जो है वो अपने न्यूट्रिशनिस्ट से पहले सलाह ले लेना है। अगर किसी व्यक्ति को कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ा हुआ है, सब कुछ ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति जो है इस टिप को अपना सकते हैं। या फिर वो दूसरा तरीका ये होता है कि जो बादाम होती है उसको रात भर भिगो के रख दें और उसका छिलका निकाल के जो है वो सुबह के समय खाना होता है, क्योंकि इसमें भी जो है हेल्दी फैट्स होता है। तो जो नट्स और सीड्स होते हैं उनको हम रात भर भिगो के और सुबह के समय जो है वो खा सकते हैं। तो इन तरीके को फॉलो करके और साथ में हेल्दी लाइफ स्टाइल को अपनाकर, जिसमें कि हमें डाइट को कंट्रोल में रखना है, मीठा नहीं खाना है, प्रॉपर एक्सरसाइज करना है, इस तरह से जो है वो हम Diabetes को कंट्रोल में रख सकते हैं। और इस तरह से Diabetes के कारण आगे चल के जो कॉम्प्लिकेशंस होने वाले हैं, हमारे जो अन्य अंग हैं जैसे किडनी, रेटिना और हमारी जो नर्व होती हैं बॉडी की, और साथ में हृदय से रिलेटेड जो बीमारियां हैं उनको रोकने में हम जो है वो सफल हो सकती हैं। तो उम्मीद है video पसंद आया होगा। video को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसी ही जानकारी आगे भी मिलती रहे। Thank you so much.